हर हर महादेव किसान बंधुओं, मैं लवकुश पाल आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल LkPal kheti bari में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम ना बात करेंगे कि गेहूं में बालियां निकलने के बाद सबसे ज़रूरी और महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है। वैसे तो किसान भाइयों, गेहूं में बालियां निकलने तक आपने जितने भी कार्य होते हैं लगभग वो सारे कार्य करते ही हैं। जैसे समय समय पर खाद उर्वरक डालते हैं और समय समय पर आप स्प्रे वगैरह भी करते हैं तथा समय समय पर गेहूं की देखभाल भी करते रहते हैं। कहने का मतलब है कि गेहूं की खेती के सारे कार्य, खाद, पानी, दवाई सब आप करते रहते हैं, लेकिन जैसे ही गेहूं में बालियां निकल आती हैं, बालियां बन जाती हैं, तो यहाँ पर किसान भाई आप लोग सोचते हैं कि अब जो हमारा कार्य है वो समाप्त हो चुका है, मतलब गेहूं की खेती में सारे कार्य खत्म हो गया है। बस किसान भाइयों, यही थोड़ी सी लापरवाही आपकी बहुत भारी पड़ जाती है। यहीं पर आप बहुत बड़ी गलती करते हैं, यहीं आपको बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। तो वो क्या कार्य है, ऐसी वो कौन सी गलती किसान भाई करते हैं जिससे कि उनका जो उत्पादन है वो कम से कम 20% तक प्रभावित हो जाता है। तो कौन सी वो गलती है, कौन सी वो कमियां हैं, मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को बिना भगाए आखिरी तक बने रहें। किसान भाइयों, जब गेहूं में बालियां बन जाती हैं या पूरी तरह से बालियां निकल जाती हैं तो इस टाइम पर गलती क्या करते हैं उसको मैं बता देता हूं। लगभग लगभग सत्तर प्रतिशत किसान भाई ये गलतियां अमूमन करते ही करते हैं और जो उसके बाद उनका जो पैदावार उत्पादन होता है वो कम हो जाता है। फिर वो कहते हैं कि गेहूं की बुआई से लेकर हमने बालियां निकलने तक इतनी मेहनत की, गेहूं भी बहुत अच्छा था, शानदार था, हमने सारे उर्वरक पोषक तत्व भी डाले थे, सारे कार्य समय समय पर किए थे, लेकिन फिर भी गेहूं के उत्पादन उतना नहीं हुआ जितना कि अपेक्षा थी, जितना कि होनी चाहिए। तो ऐसा क्यों होता है किसान भाइयों? अगर इस गलती को आज आप भी करते हैं तो इस टाइम पर जैसे कि जो आपका जो गेहूं की दाने की जो साइज़ है वो छोटी रह जाती है, दाना सिकुड़ जाता है, दाना पतला हो जाता है, बालियां छोटी रह जाती हैं, बालियां मुड़ जाती हैं, ये सब जो हैं कि दिक्कतें आती हैं। तो किसान भाइयों, ये दिक्कतें आती कहाँ? जब हमने शुरू से लेकर बड़ी बारीकी से ध्यान दिया है, हर चीज़ जो है आपने समय समय पर किया है, तो आखिरकार लास्ट टाइम में ऐसा क्या हो गया जो आपका पूरा मेहनत आखिरकार गया तो गया कहाँ, पैदावार में लगभग बीस प्रतिशत की कमी हो गई। तो किसान भाइयों, जो आपकी ये दिक्कतें हैं वो पानी की कमी के कारण, जी हाँ किसान भाइयों, पानी की कमी के कारण ये सब दिक्कतें आती हैं। यदि बालियां बनते वक्त या बालियां निकलने के बाद आपके खेत के अंदर पानी की नमी कम हो गई, पानी आप आपने नहीं लगाया या फिर सिंचाई की कमी रह गई, तो किसान भाइयों आपका जो गेहूं का दाना होता है उसका भराव अच्छे से नहीं हो, होता, दूध का भराव कम हो जाएगा और आपकी जो गेहूं का खेत है किसान भाइयों वो समय से ना पक करके समय से पहले पक जाएगा और दाना उनका सिकुड़ा हुआ रह जाएगा और तो और बालियां आपकी काली भी बननी शुरू हो जाएंगी। तो मात्र किसान भाइयों, एक पानी की कमी आखिरकार आखिरी टाइम पर एक सिंचाई की कमी कर दी तो किसान भाइयों आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी और जो आपका उत्पादन है वो लगभग बीस प्रतिशत नीचे चला जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना होगा कि जब बालियां बनने लगे या बन जाए तो उस टाइम आपको एक पानी अवश्य देनी चाहिए। इसके लिए आपको अपने गेहूं के खेत की नमी चेक कर लेनी चाहिए कि उसमें नमी है या नहीं है, तो कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं। और अगर नहीं है तो किसान भाइयों इस टाइम पर एक पानी, हल्का पानी अवश्य लगाएं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास शेयर करिए ताकि वो भी इस जानकारी से अवगत हों। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो किसान भाई ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि घंटे वाले बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि समय समय पर आपको खेती बाड़ी संबंधी जानकारी मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही। हर हर महादेव।